नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि post office PPF योजना में नब्बे हजार जमा करने पर मिलेंगे दस लाख नब्बे हजार नौ सौ छब्बीस रुपए रुपए सिर्फ इतने साल बाद। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। निवेश की बात की जाए तो बाजार में आपको कई निवेश विकल्प देखने को मिल जाएंगे। इन विकल्पों में से एक है post office. Post office ने कई बचत योजनाएं चलाई हैं, जिनमें एफडी, आरडी, PPF, एससीएसएस आदि शामिल हैं। इन सभी योजनाओं में अच्छा रिटर्न मिलता है। आज हम बात करेंगे post office की PPF योजना के बारे में, जिसे public provident fund के नाम से भी जाना जाता है। इस PPF खाते की सबसे खास बात यह है कि इसमें आपका पैसा पूरी गारंटी के साथ बढ़ता है और साथ ही टैक्स छूट का भी फायदा मिलता है। ppf account की परिपक्वता अवधि 15 साल होती है। इसके बाद आप इसे हर पाँच साल के लिए और बढ़ा सकते हैं। सात दशमलव एक फीसदी ब्याज दिया जा रहा है। Post office की PPF योजना केंद्र सरकार द्वारा समर्थित छोटी बचत योजनाओं में से एक है, जो लंबी अवधि के निवेश के लिए बनाई गई है। वर्तमान में इस योजना के तहत PPF खाते पर सात दशमलव एक फीसदी ब्याज मिल रहा है। आप यह PPF खाता किसी भी बैंक या post office में आसानी से खुलवा सकते हैं। पाँच सौ रुपये से खुलवाएं खाता। Post office की इस विशेष योजना में आप कम से कम पाँच सौ रुपये से निवेश शुरू कर सकते हैं और अधिकतम एक दशमलव पाँच लाख रुपए सालाना जमा कर सकते हैं। इस श्रेणी की इस योजना में तीन प्रकार से ब्याज भी बचाया जा सकता है। PPF खाता पंद्रह साल में परिपक्व होता है और इस अवधि के पहले आप खाते से पैसा नहीं निकाल सकते हैं। पंद्रह साल के बाद आप इसे पाँच से पाँच साल के लिए आगे बढ़ा सकते हैं। अगर आप सात हजार पाँच सौ रुपये से इस post office PPF योजना में निवेश करते हैं तो चौबीस लाख चालीस हजार नौ सौ छब्बीस रुपये से अधिक राशि का रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे इकट्ठा होगा चौबीस लाख का फंड। अगर कोई व्यक्ति इस public provident fund PPF scheme में हर महीने सात हजार पाँच सौ रुपये का निवेश करता है तो साल भर में आपका निवेश नब्बे हजार रुपये हो जाएगा। इसी तरह पंद्रह सालों में आपका कुल निवेश तेरह लाख पचास हजार रुपये हो जाएगा। PPF कैलकुलेटर के मुताबिक पंद्रह सालों के निवेश पर सात दशमलव एक परसेंट ब्याज दर के हिसाब से आपको चौबीस लाख चालीस हजार नौ सौ छब्बीस रुपये मिलेंगे। इसके साथ ही इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन अस्सी सी के तहत टैक्स लाभ भी मिलता है। इस योजना में निवेश की गई राशि पर एक दशमलव पाँच लाख रुपए तक का डिडक्शन लिया जा सकता है।
पैसे की होती है पूरी गारंटी। अगर आपका ppf खाता किसी कारणवश बंद हो जाता है तो चिंता की कोई बात नहीं है। इसे आप सिर्फ पाँच सौ रुपये जमा करके फिर से सक्रिय कर सकते हैं। इसके लिए आपको नज़दीकी डाकघर में जाकर एक लिखित आवेदन देना होगा। इस प्रक्रिया के तहत आपको पाँच सौ रुपये का न्यूनतम सालाना योगदान और पचास रुपये की पेनाल्टी का भुगतान करना होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेयर ज़रूर करें और SK Education चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।